So yes hey to all कैसे हो तुम सब लोग? आई होप सो तुम लोग बहुत ही ज़्यादा बढ़िया होगे। And you guys are like preparing well अब देखो यार first of all when I am making this video it's my request to all of you कि भाई प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक देखना, क्योंकि शायद से ये वीडियो जो ना हम दोनों के लिए बहुत ज़्यादा रिलेटेबल है। तुम पूरे कंप्लीट इंटरनेट पे you won't find a single video saying that कि भाई तेरे भी Boards हैं, मेरे भी Boards हैं। मैं अपने Boards तो करूँगा ही, तेरे Boards भी साथ में बचाऊँगा, ठीक है? क्योंकि देखो भाई, अब it's not only about you it's also about me और मैं उन लोगों में से नहीं हूँ जो यहाँ पर इंटरनेट पे आकर के एक बहाना बना जाए कि यार देखो मैं इसलिए तुम्हारे को कंटेंट नहीं दे पाया बिकॉज मेरे फलाने फलाने बोल लाइक एग्जाम्स आ रहे थे, मेरे लाइक सेमेस्टर एग्जाम्स थे, ये थे, वो थे, नहीं। मेरे साथ लाइक लाइक मेरे साथ में यार ये वाला सीन बिल्कुल भी नहीं है। uh, मैं ये चीज़ मानता हूँ एंड आई टोटली एक्सेप्टेड कि मेरी पढ़ाई एक इंडिविजुअल की पढ़ाई है और अगर मेरे पर 40 से पचास हज़ार बच्चे डिपेंडेंट है, जिसका काउंट डेली बेसिस पर बढ़ता जा रहा है तो मुझे उनकी पढ़ाई पर ज़्यादा फोकस्ड रहना है। इट्स माई क्लियर गोल क्योंकि एक single individual can not beat पचास हज़ार लोगों की पढ़ाई को। मैं इतना सेल्फिश नहीं हो सकता कि सिर्फ अपने लिए लेकर के तुम पचास हज़ार बच्चों की पढ़ाई को साइड में कर दूँ। अब देखो, इस वीडियो का एक मकसद है। मैं तुमको आज एक बहुत ही लाइक एक ऐसी चीज़ शेयर करना चाहता हूँ जो मैंने अपनी क्लास टेंथ में फील की थी, ठीक है? एंड ये इस समय पर हर एक बच्चा फील करता है और मैं उस चीज़ को अगेन वापस से फील कर रहा हूँ बिकॉज मेरे बोर्ड एग्जाम्स आर जस्ट लाइक ये जो है ना एकदम आ चुके हैं, समझ रहे हो? तुम्हारे बोर्ड एग्जाम तो फिर भी सत्ताईस तारीख से स्टार्ट होने हैं। When I am like dropping this video, ये बारह तारीख है और सोलह से मेरे बोर्ड एग्जाम है, तुम समझ रहे हो? तो मतलब मेरे board exam are just there in four like days. तो अब देखो यार, मेरे को तुमको कुछ कुछ चीज़ें बतानी है। फर्स्ट ऑफ ऑल एक चीज़ समझ लो, अगर तुमको ऐसी फीलिंग्स आ रही हैं कि भैया मैं आपकी कोई भी वीडियो देख रहा हूँ, मोटिवेशनल वीडियो है, कुछ भी है, you are trying to motivate us, लेकिन हम मोटिवेट नहीं हो पा रहे, या फिर हमारे साथ में कुछ ऐसा हो रहा है, because this use to happen with me. क्योंकि भाई देखो इट्स प्रीटी मच ऑब्वियस, एक हैबिट बिल्डिंग जो है ना बहुत मुश्किल चीज़ होती है। अगर आपने साल भर नहीं पढ़ा, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है मेरे भाई, मैं तेरे साथ हूँ, ठीक है। अगर तूने साल भर नहीं पढ़ा, एक दिन भी काफी है, रिमेंबर दैट, ठीक है। मैं हूं तुम्हारे साथ, तुम्हारे को कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। मैं इस समय पे तुमको ताने नहीं मारूंगा, मैं तुम्हारे साथ हूं। I just ask you to hold my hand, if you all do that तुम बच जाओगे, ठीक है। मैं इस चीज की गारंटी लूंगा, क्योंकि देखो मैं तेरे को एक छोटी सी बात बताता हूँ यार, इस समय पे जो ना बहुत सारे बच्चे के, ऑलमोस्ट हर बच्चे को यही चीज लगती है कि I am a unique kind of person, मेरे पर ना ही मोटिवेशन कुछ लागू हो रही है, like basically it's just like मैं पढ़ना भी बैठ रहा हूँ ना तो मेरे को पता है कि भाई these are just the last days, ठीक है, ये लास्ट दिन है, लेकिन स्टिल मैं एक वीडियो खोल रहा हूँ, दस मिनट देखी फिर मैं भटक गया, ठीक है। या फिर मैंने आज जो है ना प्लान बना लिया फिजिक्स में इतना करूंगा, केमिस्ट्री में, बायोलॉजी में, और मैं उतना करने की सोच रहा हूँ, वो नहीं हो पा रहा, ठीक है। इवन दो मैंने यहाँ पर जो है ना अपने नोट्स में लिख रखा था कि भाई देखो मैं एक काम करूंगा, ग्यारह तारीख को लेकर के I will be preparing electrostatics पढ़ूंगा, करंट इलेक्ट्रिसिटी पढ़ूंगा, आईटीएफ पढ़ूंगा, रिलेशन फंक्शन पढ़ूंगा, और उसके बाद मैं केमिस्ट्री में पूरी लाइक आधी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री निपटा दूँगा। तो ये चीज़ें मैंने लिखी, लेकिन ये नहीं हो पाया। और ऐसे में क्या होता है, हमको एक सेंस ऑफ लाइक Demotivation आ जाता है और हम लेकिन एक तरीके से लाइक जो ना टूटने से लगते हैं। देखो मैं तेरे को भाई एक छोटी सी बात बता दूँ, you are no unique person, this happens with all, ठीक है। ये मेरे साथ क्लास टेंथ में होता था, ऑल दो मैंने बारह रिवीजन कर लिए थे, but this is the story of my thirteenth revision. I use to think भाई इतनी प्रिपरेशन कर ली है, इतना ज़्यादा पढ़ लिया, लेकिन स्टिल ऐसा लगता है कि हम Boards वाले दिन या तो पैनिक कर जाएँगे या फिर हम वो एंजाइटी फेस करेंगे जिसकी वजह से लेकर के हमारा बोर्ड एग्जाम रुइन हम करके आ रहे होंगे। इंग्लिश मुझे आती नहीं है, I use to think that कि मेरे को इंग्लिश बिल्कुल नहीं आती, चूंकि हाँ आई एक्सेप्ट दैट उतनी अच्छी नहीं है, लेकिन still I use to think that कि यार इसमें तो मैं फेल हो जाऊंगा, कितना भी पढ़ दूं। मैंने बहुत ज़्यादा मर्चेंट ऑफ वेनिस पढ़ी, मतलब एकदम की डिटेल्ड नोट्स बनाए जो मैंने तुम लोगों को प्रोवाइड कर रखे हैं, ठीक है। उतना पढ़ने के बाद में भी I use to think that कि भाई नहीं होगा मेरे से, ठीक है। तो ये यार अगर तुम्हारे को फीलिंग आ रही है ना, तो ये कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, मैं तुमको बता दूं मेरे भाई, जस्ट स्टे चिल, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, I am there with you, ठीक है। मैं वो इंसान नहीं हूँ बस तुमसे ये बोल दूं कि ये STRATEGY कर लेना वो STRATEGY। मैं तुम्हारे साथ में जिस दिन मेरा बोर्ड एग्जाम भी होगा ना, मान लो सोलह तारीख को मेरा बोर्ड एग्जाम है, मैं पंद्रह की रात को बैठ के तेरे को पढ़ाऊंगा, क्योंकि I just don't care about like मैं सेल्फिश नहीं हो सकता, ठीक है। मैं इस पॉइंट ऑफ टाइम पे, क्योंकि ये जो ना खुद को धोखा देने वाली बात हो जाएगी, I owe that to you कि मैं तुमको पढ़ाऊं, ठीक है। मैं अगर तुमको अपना तो लाइक तुम्हारा भैया बोलता हूँ ना, सो मैं ये नहीं कह सकता कि यार बीस दिन तक भूल जाओ कोई एक ऐसा इंसान भी था, क्योंकि अभी उसके खुद के बोर्ड एग्जाम चल रहे हैं, ठीक है। I can not just say that, I will be there with you guys, but एक छोटी सी बात समझो। देखो अभी हमारे बोर्ड एग्जाम को दस पंद्रह दिन रह गए, ठीक है। इस समय पे एक बहुत बड़ी दिक्कत क्या है कि हम एक नई चीज को अडेप्ट करने का ट्राई कर रहे हैं, ठीक है। जैसे इट्स ऑल्सो वेरी लाइक मेरे लिए भी तुमसे ज्यादा मुश्किल है, क्योंकि तुम लोगों ने शायद से फिर भी पढ़ा हो, ठीक है। लेकिन मैं, मैं ऑनेस्टली बोलूंगा, मैं इंटरनेट पे आके झूठ नहीं बोलूंगा यहाँ पर, मैंने भाई लिटरली पूरी ग्यारहवीं में सिर्फ स्टार्टिंग के छह महीने बहुत रगड़ के मेहनत की थी, बिकॉज तब मैं फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट नहीं था। बट जैसे ही I was clear about my goals कि I have to take like Clarify Knowledge to another level और मैं इसी एक डोमेन में काम करूंगा, मैंने अपनी पढ़ाई एक्चुअली छोड़ दी थी, ठीक है। And I do consider that as a mistake, ठीक है। मैं उस गलती को मानता हूं, क्योंकि अगर शायद से मैं जो एक दो घंटे लाइक चिल कर रहा था या फिर कुछ भी कर रहा था, if I would have studied, आज मेरी ये कंडीशन नहीं होती, ठीक है। तो देखो आई टोटली एक्सेप्ट दैट कि हमने नहीं पढ़ा है, ठीक है। मैं हमने बोल रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे बच्चे ninety percent of the audience is like उन्होंने नहीं पढ़ा, भाई तुम्हारे भैया भी तुम्हारे जैसे हैं, ठीक है। मैं चीज़ों को मैनेज कर रहा हूँ, ठीक। I have to like at least work for seven to eight hours, सात से आठ घंटे हमको पढ़ना भी है, and I am trying my level best to do that, लेकिन मैं भी कंप्लीट नहीं कर पा रहा, ठीक है। तो इसमें कोई बहुत यूनिक बात नहीं है, कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है, तुम अपने बेस्ट एफर्ट्स को डालते रहो, जस्ट मेक श्योर तुम्हारा एक एक मिनट इन्वेस्ट हो रहा हो, ठीक है। मतलब देखो इसके लिए मैं भी ये सिर्फ तुमसे ये बोल के नहीं चला जाऊंगा कि एक एक मिनट इन्वेस्ट हो रहा हो, to take care of all those things. मैं देखो भाई एक तेरे को चीज बता रहा हूँ, अभी हम लोग जो ना आज या कल में एक डेली बेसिस का ट्वेंटी फोर आवर्स का प्लानर रिलीज करेंगे, ठीक है। तो उसमें जो ना तुम उनका जर्नल करोगे, मतलब I am not saying that कि ऐसे एक घंटे में तुम करने क्या वाले हो, यू विल राइट कि मैंने ऐसे एक घंटे में किया क्या। शायद से उस एक घंटे में जब तुम लिख रहे होगे ना कि ये एक घंटा मैंने बर्बाद कर दिया, उसके आगे आने वाले जो घंटे होंगे ना, ठीक है, जो उसके आगे आने वाले हार्स होंगे वो बच रहे होंगे, ठीक है। तो हम कुछ ऐसा करेंगे फर्स्ट ऑफ ऑल। दूसरी चीज जो मैं तेरे को बता दूं, देखो क्योंकि इट्स माई रिस्पॉन्सिबिलिटी कि भाई मैं आपकी पढ़ाई बचाऊं, ठीक है? और इट्स प्रीटी मच ऑब्वियस कि अभी मैं तुमको पूरा नहीं पढ़ा सकता, ठीक है? तो मैंने जो है ना इसलिए पहले I was like very clear कि भाई देखो उस समय पे मेरे बोर्ड चल रहे होंगे, मेरे को एक ऐसी फौज तैयार करनी पड़ेगी, अगर मैं हल्का सा भी बैक स्टेप हो रहा हूँ तो मेरी लाइक एक इंसान के थोड़े से पीछे आने की वजह से आठ से दस लोग आगे आ जाए, ठीक है? तो हमारे teachers will be there teaching you, don't worry at all. मैं यूट्यूब पर पढ़ाऊंगा अगर तुमको पूरा अच्छे से पढ़ना है। आज हम लोग एक दिन ही है काफ़ी को लॉन्च कर रहे हैं, क्योंकि देखो बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं, I know that on the personal level, जिनकी पूरी प्रिपरेशन नहीं हुई है, ठीक है? वो अभी सिलेबस भी डन नहीं कर चुके हैं, लाइक उनका कुछ भी नहीं हुआ है। भाई तू टेंशन मत ले, मैं स्टिल कह रहा हूँ, क्योंकि देखो it's my work and I am very honest to my work. मैं तेरे को एक छोटी सी बात बोलूंगा, अगर सिलेबस भी डन करना है, रिवीजन भी करना है, उस चीज़ में आ जाइयो, उस चीज़ को देख लियो। एक दिन ही है काफ़ी का, हम लोग अभी लाइक फर्स्ट सीजन लॉन्च करेंगे। मैं चाहता हूँ तुम लोग वहाँ रहो, तुम उस चीज़ को देखो, उसके थ्रू सारी चीज़ों को कंप्लीट करो। If you do think if you can complete your syllabus doing something else और बाय समथिंग एल्स, तुम कर दो, क्योंकि देखो अपना एक ही मकसद है भाई कि हम लेकर के साथ में तुम्हारे रिजल्ट्स को सिक्योर कर रहे हो, ठीक है? I don't care like care about my one, क्योंकि देखो इट्स, मैं यार तुमको चलो एक छोटी सी बात बताऊं, मेरे घर वालों की एक्सपेक्टेशन ही यही है कि मैं एटलीस्ट सेवेंटी परसेंट स्कोर कर दूं, ठीक है? अब देखो I be honest with you guys, मैं झूठ नहीं बोलूंगा, लेकिन मेरे को तो ये भी नहीं लग रहा कि मैं शायद से उतना भी स्कोर कर पाऊँ, लेकिन still working for you all. बस एक छोटी सी बात है यार, देखो अभी ये जो पंद्रह दिन है ना, हम एकदम से एक नई आदत बहुत ज़्यादा पढ़ने की अडेप्ट नहीं कर सकते, ठीक है? हम एक छोटा सा काम तो कर ही सकते हैं कि हम डेली बेसिस पे लिख सकते हैं एक एक घंटे हमने क्या किया, शायद से उसका रियलाइजेशन, क्योंकि हम अभी पूरे टाइम एक चीज़ सोच रहे हैं कि यार अगर नहीं पढ़ा तो Boards में क्या होगा, यार नहीं पढ़ा तो Boards में क्या होगा, ठीक है? ये जो रियलाइजेशन है, दिस पुश लाइक ये हमको एक तरीके से बताए, लाइक एक तरीके से like this just like pull us to work more and more, ठीक है? लेकिन स्टिल मैं तुमको एक छोटी सी बात बता दूं, प्लीज इट्स माई रिक्वेस्ट, ये काम जरूरी नहीं है मैं ही तुमको एक चीज़ बना के दूं, तुम एक डायरी बना लो, इसमें ट्वेंटी फोर आवर्स की चीज़ें लिख लो, इसमें यार प्लीज़ लिखते हुए चलो, ठीक है, कि मैं क्या गलती कर रहा हूँ, अगर इस एक घंटे मैंने ये गलती कर दी तो मैं लेकर के ये करूँगा। अभी देखो यार, it's my request to all of you, मैं अपनी जब क्लास टेंथ में था ना, यही third like when I was like revising for the last time, ठीक है, तो देखो I am just sharing this thing on internet for the very first time, I haven't shared it any like, और मैं पूरा शेयर कर भी नहीं पाऊंगा because this is my like this is a very personal matter, ठीक है। तो उस समय पे जो है यार मेरी फैमिली में एक बहुत गलत इंसिडेंट हो गया था, ठीक, जिसकी वजह से मेरे पूरे फैमिली मेम्बर्स वर लाइक ऑन, एक तुम समझ रहे हो ना, उस तर, उस टाइम पर मेरी फैमिली एक अच्छे स्टेट में नहीं थी। मतलब यहाँ पर एक चीज़ इस प्रकार थी उस टाइम पे कंडीशन कि either I can be a good student और I can be a good son, ठीक है। तो आ, इस समय पे क्या था ना, पढ़ाई वाले मतलब घर वाले भी मेरी पढ़ाई के बारे में नहीं सोच रहे थे, because like something very bad happened to our family. तो ऐसे में क्या है ना, स्टिल मैं मैनेज कर रहा था, ठीक है? क्योंकि इस टाइम पर भी जब मेरा ये चीज़ हुई थी, मैं यार देखो इसको शेयर नहीं कर पाऊँगा I am very sorry लेकिन आ, इस समय पर भी I used to do one thing I remember कि मैं जितने समय फैमिली वालों के साथ हूँ उतने समय हूँ। मैं फालतू चीज़ों पर समय नहीं दे रहा था। उस टाइम पे when I was like getting free एक वो सेल्फ रियलाइजेशन एक वो डर अंदर से मेरे अंदर बैठा हुआ था कि नहीं भाई मैंने बहुत ज़्यादा मेहनत की है। It's my goal to like score 95 percent और ये समथिंग लाइक that तो मैं करके रहूँगा, ठीक है? भले ही हमारे बोर्ड एग्ज़ाम नहीं हुए थे but still any which ways ये चीज़ों ने, वो वो जो मैंने अपने नोट्स बनाए, वो सारी चीज़ों ने आगे चल के लाखों बच्चों की हेल्प की। तो यानी वो मेहनत मेरी वेस्ट तो नहीं गई, ठीक है? तो यार देखो it's my request to all of you please एक प्रॉमिस तुमको मेरे से करना है इस वीडियो को देखते देखते कि यार देखो, तुम भी सेम हो, मैं भी सेम हूँ, ठीक है? लाइक नो वंस डिफरेंट हम सेम है, हमने सेम तरीके की चीज़ों को ऑब्जर्व किया है। बस एक छोटा सा प्रॉमिस मैं तुमसे चाहता हूँ कि तुम अभी इस वीडियो के कमेंट सेक्शन तक जाओ और इसमें लिख देना कि भैया अभी तक शायद से हम नहीं पढ़ रहे थे, लेकिन अब हम एक चीज़ फॉर श्योर करेंगे। यही चीज़ तुमको लिखनी है। मैं हर एक घंटे में क्या कर रहा हूँ मैं लिखूँगा। मतलब देखो, अगर तुम नहीं लिखोगे ना, तुम इस चीज़ को भी let it be let it go कर दोगे। तो भाई तुम, मैं सच बता रहा हूँ यार how will you be able to monitor like तुम अपने आप को कैसे मॉनिटर करोगे? सो इट्स माई रिक्वेस्ट मैं हाथ जोड़ के यार रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि अगर तू एक्चुअली सुधरना चाहता है, सिर्फ़ पढ़ना is not the point you have to realise that कि तुमने एक गलती जो कर दी उस पर हाल के हाल मेरे को काम करना पड़ेगा, क्योंकि बहुत समय अपने पास भाई है नहीं। आज मैं दो वीडियोज लेकर के आने वाला हूँ। पहली होगी एक फिफ्टीन डेज़ का रोड मैप उसमें मैं ए टू जेड सारी चीज़ें बता दूँगा कि भाई क्या क्या चीज़ें होने वाली है क्या क्या सब कुछ सीन है। दूसरा हमारा क्लास टेन थ्योरी का मैराथन होगा, लेकिन स्टिल उससे भी पहले मैं बता दूँ, आज हम लोग एक दिन ही है काफ़ी को लॉन्च कर रहे हैं। अगर तुम बच्चे चाहते हो कि तुम उसमें आना चाहो तो आ सकते हो, ठीक है? वो पंद्रह से बीस मिनट में तुमको एक सॉल्यूशन मिल जाएगा जिसके थ्रू अपने सिलेबस को डन कर सकते होगे, ठीक है? तो मैं बस एक छोटी सी चीज़ यार तुमसे चाहता हूँ, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जो ना बता के जाना। Now you will be just trying to be serious, ठीक है? तुम लिखोगे हर चीज़ को। और प्लीज़ आज हमारी दो तीन वीडियोस आउट होने वाली है, एक फिफ्टीन डेज का रोड मैप वीडियो होगा, उसमें तुमको मैं सब कुछ बता दूँगा, प्लीज़ उसको देख लेना यार। बहुत मेहनत से उस वीडियो को बनाया, बहुत रिसर्च करके बनाया, क्योंकि उस वीडियो में मैंने एग्जैक्टली यही बात की है कि if you are not prepare at all, तुम दस के दस सब्जेक्ट कैसे डन करोगे। उसके बाद में दूसरी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ मैं तुमको बता दूँ, आज हम लोग नौ बजे लॉन्च कर रहे हैं तुम्हारे एक दिन ही है काफ़ी को। तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, आज मैं पूरी थ्योरी, लाइक पूरी थ्योरी और प्रोग्रामिंग का जो पार्ट टू है हमारा कंप्यूटर का, उसमें मैं दो घंटे बैठ के तुमको पढ़ाऊँगा लिटरली, ठीक है? तो वो प्लीज़ यार दो घंटे की लाइव स्ट्रीम में आकर के बैठ जाना। ये सारी तीनों चीज़ें आज हम लोग करने वाले हैं। बहुत मेहनत लग रही है मेरे एंड से चीज़ों को मैनेज करने में, इसलिए मैं अपने लिए तुमसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि यार मेरे जो एफर्ट्स हैं ना ये वेस्ट ना जाए प्लीज़, क्योंकि पिछले साल के बच्चों ने इस चीज़ को कंसीडर किया था, I want you all to consider this as well, ठीक है? तो आज एक चीज़ हम लोग टारगेट करते हैं कि आज हम लोग लेकर के जो हमारी वीडियो आने वाली है road map video it's my request because we are a family तो हम लेकर के इसको पूरी जगह जो है ना लाइक शेयर कर रहे हो, ठीक है? तुम अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करना, क्योंकि इससे जो है हमारी फैमिली ग्रो करेगी। दूसरी जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है, वो यही है कि जब हम लोग लॉन्च कर रहे हो चीज़ लाइक हमारे एक दिन ही काफ़ी को, क्योंकि एक दिन ही काफ़ी is literally a problem which can just like पंद्रह दिन है, सात से आठ दिन में तेरा सिलेबस कैसे डन करना है, इस चीज़ पे बात करेगी। इसको यार प्लीज़ देख लेना। इसमें हम लोग टारगेट करते हैं तीन सौ बच्चे हमारे साथ आकर के बैठ रहे हो और तीन सौ कॉमेंट हम इस वीडियो पर करें कि हाँ भैया, जितने बच्चों ने इस वीडियो को एंड तक देखा है प्लीज़ लिख के जाना भैया, मैं लिखूँगा हर एक घंटे मैंने क्या क्या किया, ठीक है? और तीसरी चीज़ वही है यार जो आज हम लोग पढ़ाने वाले हैं थ्योरी मैराथन में, उसमें यार प्लीज़ आ जाना और उसमें हम लोग आज पूरे सिलेबस को डन करने वाले हैं so I want you all to be there ठीक है? तो अभी रखते हैं यार अपन इस वाले वीडियो में इतना ही। प्लीज़ पढ़ो, लिखो अच्छे तरीके से और यस अपनी हेल्थ का भी ख्याल रखो because that's also a thing तबीयत खराब हो जाती है तो फिर कुछ नहीं हो पाएगा, इसलिए जस्ट लाइक तुम पता है क्या करो, तुम 24 घंटे एक प्रण कर लो कि तुम टेबल चेयर पे बैठो। जैसे लाइक मैंने एक चीज, मैंने जो है अभी के लिए अपने स्टूडियो से बेड हटवा दिया है। क्यों? क्योंकि मैं जानता हूँ अगर मैं इस कमरे में रुकूँगा ना तो वो बेड मेरे को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहा है कि मैं थोड़ा सा आराम कर लूँ, लेकिन अभी मैं आराम कर नहीं सकता because I don't deserve that at this point of time. तो प्लीज लाइक प्लीज जो है ना अपने बस टेबल चेयर पर मेंटेन रहो और अच्छा खाओ, अच्छा पियो at this point of time, क्योंकि तबीयत अगर खराब होती है तो वो बहुत ज़्यादा हार्म कर रही होगी तुमको। And I want you all to be there, please यार आ जाना। Bye bye, love you all, हसलाड सी के ओ पी।